सो, ये है हमारा चैप्टर Animal kingdom, और जो हमारे पास फर्स्ट यूनिट है, फर्स्ट यूनिट का ये लास्ट चैप्टर हमारे पास है Animal kingdom, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। इस चैप्टर में हम लोग ओवरऑल हम लोग दो चीज़ें पढ़ने वाले हैं, ठीक है, और वो बहुत ही अच्छा है। कई स्टूडेंट्स को लगता है Animal kingdom जो है सर कहाँ से पढ़ें और कैसे पढ़ें, ठीक है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें जो बात है, जो हमेशा मैं बताता हूँ और वो सामने लिखा भी हुआ है हमारे, कि इस पूरे चैप्टर को दो पार्ट्स में आप क्लासिफाई करके पढ़ सकते हो, बहुत ही सिंपली, बिना किसी कॉम्प्लेक्सिटी के, आसानी से। और वो दो जो चीज़ें हैं, दो जो हेडिंग्स हैं, वो दो हेडिंग्स कौन-कौन सी हैं? पहला है क्राइटेरिया फॉर क्लासिफिकेशन या बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, और दूसरा है जितने फाइला इसमें हैं, यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स। जो NCERT में दो हेडिंग्स दे रखी हैं, यही है, यही ब्रीफ है इस चैप्टर का। यही अगर आप समझ गए हैं तो अब इसी में इंफॉर्मेशन फिट करते हुए चलो आप, ठीक है। सो हम लोग स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 4 हमारा, दैट इज Animal kingdom. और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में हमने पढ़ा था कि kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया। ये हमारे पास 5 किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम होता है। ये आ, बताओ किसने दिया था 5 के सी एस?
विटेकर,
विटेकर ने, आर एच विटेकर ने दिया था। और Animal kingdom जो है इसमें मेंबर्स कौन होते हैं बताइए, मेंबर्स कौन है बताइए?
जिनमें वो न्यूरॉन वाला वो है, मस्कुलर, मस्कुलर और न्यूरॉन वाला जो कोऑर्डिनेशन है वो वो इसके मेंबर है, और जिनमें सेल वॉल नहीं है।
हाँ, very good, very good, very good. या ये भी, उसको भी अभी मैं एनलिस्ट कर रहा हूं, ये भी कह सकते हैं मल्टी सेल्यूलर यूकैरियोटिक हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स इसके मेंबर्स हैं। Neurosensory organ system along with the characteristic of locomotion present है, ठीक है। अब न्यूरोसेंसरी जो ऑर्गन सिस्टम है वो uh, इन ऑर्गेनिजम्स को, इन इन uh, मतलब इस इस किंगडम के मेंबर्स को हायर कॉन्शियसनेस के लेवल पे ले जाता है। दूसरा, इसमें जो लोकोमोशन की खासियत आ जाती है, इसकी वजह से यहां पर predation, exploration of new new spaces और न्यू न्यू हैबिटेट्स, और इसलिए बेटर सर्वाइवल स्ट्रेटजीज यहां पर हो पाती हैं। इसलिए भी Animal kingdom जो है मोस्ट इवॉल्व्ड कैटेगरी कहलाता है uh, पूरे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का, पूरे बायोडाइवर्सिटी का। सो, इसको स्टार्ट करते हैं हम यहाँ से।
When you look around, you will observe different animals with different structures and forms. As over a million species of animals have been described till now, the need for classification becomes all the more important. हर जगह है डाइवर्सिटी। जो जो सबसे पहला पॉइंट क्या बता रहे हैं इस पैराग्राफ में, डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, और दूसरा डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है और हमारा इंटरेक्शन इकोलॉजी से बहुत ज़्यादा होता है और वहाँ से हम लोग बहुत सारी चीज़ें सीखते भी हैं और वहाँ से बेनिफिट भी लेते हैं, इसलिए there is a need of classification as well. तो अब क्लासिफाई करें कैसे, ठीक है, तो क्लासिफिकेशन इसका जो हम करेंगे उसके सर्टेन बेसिस हैं, स्पेसिफिक उसके पैरामीटर्स हैं जिसके बेसिस पे हम क्लासिफाई करने जा रहे हैं। तो the classification also helps in assigning a systematic position to newly described species. जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उनको भी और जो न्यूली डिस्क्राइब्ड हो रही हैं उनको भी हम एक पर्टिकुलर कैटेगरी वाइज उनको एडजस्ट करते हुए चलते हैं, एस्टेब्लिश करते हुए चलते हैं, सो that हमें ईज पड़े किसी भी ऑर्गेनिज्म की स्टडी करने के लिए, उसका एनवायरनमेंट में क्या रोल है या वो हमारे लिए कैसे बेनिफिशियल हो सकता है, ये सारी चीज़ें बेनिफिशियल हो सकता है। प्लस इसमें हम बहुत सारे पैथोजेंस और पैरासाइट्स के बारे में बात करेंगे, है ना, uh, इसलिए भी क्लासिफिकेशन इंपॉर्टेंट है। सो, क्योंकि क्लासिफिकेशन के बेसिस पे ही हम उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह को भी वहाँ पर डिस्क्राइब करते हुए चलते हैं, तो ये बड़ा ईजी हो जाता है जब हम एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई कर देते हैं। रिलेटेड ऑर्गेनिज्म जब मिलता है तो हमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती, हम वहीं पर मिलते जुलती कैरेक्टरिस्टिक, सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी के बेसिस पे लगा देते हैं वहाँ पर। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं basis of classification. In spite of differences in structure and forms of different animals, there are fundamental features common to various individuals in relation to the arrangement of cells. अब in relation to क्या-क्या चीजें हैं वहां पर वो हम लोग बात करने जा रहे हैं, यानी वही basis of classification की बात करने जा रहे हैं। भले ही डिफरेंसेस बहुत सारे हों स्ट्रक्चर और फॉर्म में, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको हम पैरामीटर मानकर उनको basis of classification बना सकते हैं। तो सबसे पहला यहां पर क्या हो गया, अरेंजमेंट ऑफ सेल्स। दूसरा क्या है, बॉडी सिमेट्री। तीसरा क्या है, नेचर ऑफ सिलोम। सिलोम क्या होता है वो भी हम पढ़ेंगे, फिर नेचर पढ़ेंगे। फिर pattern of different organ system, जैसे कि डाइजेस्टिव, सर्कुलेटरी और रिप्रोडक्टिव जो ऑर्गन सिस्टम्स हैं इनमें क्या पैटर्न है, पैटर्न कैसा, डाइजेस्टिव जो सिस्टम है वो कंप्लीट है या इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है, सर्कुलेटरी में ओपन है या क्लोज्ड है, रिप्रोडक्शन में देख लेते हैं तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो रहा है या इंटरनल है, मोनोशियस है या डायोशियस है। रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, रिप्रोडक्शन वाला पूरा यूनिट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, तो यहाँ पर उससे भी रिलेटेड आप समझ सकते हो कि मोनोशियस है या डायोशियस है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन या इंटरनल फर्टिलाइजेशन, लार्वा बन रहा है या लार्वा नहीं बन रहा है, तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वहां पर, रिप्रोडक्टिव प्रोसेसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वहां पर कंपैरिजन हो सकता है। So these features are used as the basis of animal classification and some of them are discussed here. कुछ हम इसमें एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे और बाकी चीज़ें जो हैं वो डायरेक्ट डायरेक्ट पढ़ लेंगे यहाँ पे, क्योंकि सर्कुलेटरी सिस्टम पूरा अलग से हमने पढ़ रखा है, रिप्रोडक्शन अलग से पढ़ रखा है। तो लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, सबसे पहला जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है that is the levels of organisation. किसका ऑर्गेनाइजेशन भाई, उसकी उसकी बॉडी में ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, किसका, सेल्स का। सेल्स ऑर्गेनाइज होकर, आपको पता है बेटा क्या क्या कि सेल्स सेल्स मिलके क्या बनाती है बताओ,
सर टिश्यू बनाती है।
है ना, टिश्यूज बनाती हैं। और टिश्यूज मिलके क्या बनाते हैं,
ऑर्गन बनाते हैं।
ऑर्गन्स। और ऑर्गन मिलके क्या बनाते हैं, ऑर्गन
ऑर्गन सिस्टम।
सिस्टम बनाते हैं। और कॉम्प्लेक्स जो इंडिविजुअल है ह्यूमन बीइंग, ठीक है, डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम से मिलके ये ह्यूमन बीइंग बना हुआ है। तो ये ये क्या है, ये जैसे जैसे आप देख रहे हो ये एक लेवल है, ये दूसरा लेवल है ऑर्गेनाइजेशन का सेल्स के, ये तीसरा लेवल है ऑर्गन्स बन गया, चौथा लेवल है इसमें ऑर्गन सिस्टम्स का फॉर्मेशन हो गया। और ऑर्गन सिस्टम के बीच में अभी हमने जो बात की न्यूरोसेंसरी सिस्टम प्रेजेंट है, एंडोक्राइन सिस्टम प्रेजेंट है, जिससे डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम्स के बीच में एक कोलेबोरेशन है, एक कॉपरेशन है, ठीक है, एक एक इंटरकम्युनिकेशन है। तो ह्यूमन बींग्स जैसे ऑर्गेनिजम्स बनते हैं। सो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो सबसे पहले एक बात क्लियर कर दी गई है कि all the members of Animalia are multicellular, जो कि हमने सबसे ऊपर यहां पर लिखा था। सारे ऑर्गेनिज्म, सारे मेंबर्स इस पर्टिकुलर किंगडम के कैसे हैं, मल्टीसेलुलर हैं। This should be clear to you, है ना। यानी कि इसको बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वाले चैप्टर से हम रिलेट करके देखें तो वहां पर प्रोटोजोन्स होते हैं। तो पहले प्रोटोजोआ जो है वो किंगडम एनिमेलिया में था, ठीक है, but now but now it is in Protista, है ना। इसी बात पे कुछ प्रो, उनके प्रोटिस्ट के नाम बता दो,
Chrysophyte, dinoflagellate, protozoan
कौन कौन, स्लाइमोइड्स, यस यस यूग्लिनॉइड, बिल्कुल सही है, ओके।
and euglenoid.
तो लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में हम बात कर रहे हैं सबसे पहले कि सारे ऑर्गेनिज्म, सारे मेंबर्स जो हैं वो मल्टीसेलुलर होते हैं। All of them do not exhibit the same pattern of organization of cells. Cells के नंबर बढ़ते जाते हैं और सेल्स किस टाइप से इंटरेक्ट करती हैं अपने एनवायरनमेंट से, उसको कौन डिसाइड करेगा कि उन सेल्स का ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, इसी से डिसाइड होगा। और इसी से ये डिसाइड होता है कि वो जो ऑर्गेनिज्म है कितना इवॉल्व होगा, वो ऑर्गेनिज्म कितना कॉम्प्लेक्स होगा, ठीक है। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं कि same pattern of organization of cells नहीं रहता है हर मल्टी सेल्यूलर मेंबर में, ठीक है। तो कैसा हो जाता है, फॉर एग्जांपल हम देख रहे हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं स्पॉन्जेस की। स्पॉन्जेस में कैसा होगा, स्पॉन्जेस में सेल्स का लूज एग्रीगेट रहता है। लूज एग्रीगेट कहने का मतलब उसमें इतनी यूनिटी नहीं होती कि हम टिश्यू टर्म कॉइन कर दें, इसलिए हमने क्या कहा कि सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होगा। बोल्ड लेटर में ऑलरेडी है सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। किसमें? स्पॉन्जेस में। स्पॉन्जेस पहला, आ, पहले फाइलम का मेंबर है। पहला फाइलम कौन सा है? फाइलम पोरीफेरा। तो अगर हम पोरीफेरा की बात करते हैं तो पोरीफेरा में सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। सम डिवीजन ऑफ लेबर, अब यहां पर एनिमल टिश्यू वाले चैप्टर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, अदरवाइज अगर आप मतलब इसे सीक्वेंस वाइज देखो NCERT में तो डिवीजन ऑफ लेबर वर्ड जो है ये यहां पर बहुत इंपॉर्टेंस रखता है और यहीं पर एक्चुअली इसका सिग्निफिकेंट यूज हुआ है। तो डिवीजन ऑफ लेबर क्या है? डिवीजन ऑफ लेबर यानी कि, अ, जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टास्क है। डिवीजन ऑफ लेबर मतलब distribution of task. So some division of labour occur among the cells, ठीक है, लेकिन यहां पर फिर भी हमने टिश्यू टर्म नहीं कॉइन किया। अब बड़ा इंपॉर्टेंट यहां पर नीट पॉइंट ऑफ व्यू से जो क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है वो ये है कि करेक्ट इनकरेक्ट वाला है ना, correct about poriferans, correct about poriferans, ठीक है। तो वहां पर ये आ जाएगा कि sponges are the members, yes. फिर आ जाएगा it is the first phylum of kingdom Animalia, yes. फिर यहां पर कह देंगे division of labour up to some degree present, और फोर बोल देंगे ऑल ऑफ दीज। तो ऑल ऑफ दीज आंसर आना चाहिए, ठीक है। या अगर यहां पर sponges are not the members, ठीक है, ये करके ऑल ऑफ दीज की जगह बोथ टू एंड थ्री आ जाए तो भी सही हो जाना चाहिए, बोथ टू एंड थ्री आएगा। ये बात क्लियर हो गई। अच्छा आगे देखें, अब हम बात करते हैं सिलेंट्रेटा की। पोरीफेरा की बात हमने कर ली, अब सिलेंट्रेटा की बात करें। सिलेंट्रेटा दूसरा फाइला है, ठीक है, दूसरा फाइलम है। In coelenterates the arrangement of cells is more complex. जैसे जैसे ऊपर जाएंगे जो सेल्स का अरेंजमेंट है वो कॉम्प्लेक्स होता जाएगा। यहां पर ये मतलब एक जनरल ट्रेंड मैं आपको बता दूं। Here the cells performing the same functions are arranged into tissues. वहां पर ऊपर डिवीजन ऑफ लेबर तो था, कुछ सेल्स में था, लेकिन यहां पर ऐसी सेल्स जो कि एक ही काम परफॉर्म कर रही हैं, ऐसी सेल्स का अमाउंट ज्यादा है, इसलिए हमने ये कहा कि यहां पर टिश्यूज प्रेजेंट हैं। तो यहां पर कैसा लेवल हो जाएगा? Tissue. A still higher level of organization, organ level is exhibited by members of platyhelminths and other higher phyla. तो यहां पर हम प्लेटीहेलमिन्थ्स लिख देते हैं, और एक्चुअली प्लेटीहेलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स लिखता हूं मैं, ठीक है। प्लेटीहेलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स, प्लेटीहेलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स क्या होगा? ऑर्गन, और उसके बाद फिर organ system level, organ system level, ठीक है। किसमें? Platyhelminthes onwards. In animals like annelid, arthropod और मोलस्क, यानी एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में, इकाइनोडर्मेटा और हेमिकॉर्डेटा में क्या होगा? Organ system level of organisation.
Chordata sir.
Hemichordata पहले कॉर्डेट में माना जाता था क्योंकि उसमें स्टोमोकॉर्ड होती है। ये मैं मतलब थोड़ा सा अलग से हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अब, ठीक है, बेसिक से हटके, कि हेमिकॉर्डेटा बीच बीच में क्यों नहीं आता ना, उसे एंट्रोसिलोम शाइजोसिलोम में हम इतना वो करते हैं ना, ड्यूटेरोस्टोमिक प्रोटोस्टोमिक में इकाइनोडर्मेटा के बाद सीधे कॉर्डेटा क्यों बोल देते हैं, क्योंकि अभी वो अपडेशन में आएगा NCERT में।
लेकिन एक चीज तो क्लियर है कि उसकी जो नोटोकॉर्ड होती है उसका जो ओरिजिन है वो मेसोडर्मल नहीं होता, इसलिए और प्लस वो कंप्लीट भी नहीं होती है, प्लस इसलिए उसको आप कॉर्डेट नहीं मान सकते, उसको उसको नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट के बीच का कनेक्टिंग लिंक मानते हैं, तो इसलिए उसके बारे में ज़्यादा नहीं बोलते हैं, सीधे इकाइनोडर्म के बाद कॉर्डेट बोल देते हैं, ऐसा है। तो organ system level of organisation आपको मिल जाएगा कहां पर? प्लेटीहेलमिन्थ्स के बाद, यानी कि एस्कहेलमिन्थ्स से भी मिल जाएगा, लेकिन प्रॉपर जो है आपको एनेलिडा में देखने को मिलता है, क्योंकि एनेलिडा फ्री लिविंग ज्यादा होते हैं, एस्कहेलमिन्थ्स फिर भी पैरासाइटिक होते हैं, इसलिए NCERT में एनेलिडा ऑनवर्ड बोला है, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आप एस्कहेलमिन्थ्स को बोलोगे कि वो ऑर्गन सिस्टम वाला है, ठीक है। मैं लिख देता हूं यहां पे alimentary canal, well developed muscular pharynx, excretory tube, देख रहे हो, sexes separate, sexes are separate, यानी रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया, एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, ठीक है, और डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया। तो यहां पर इन्होंने ऑर्गन सिस्टम बोल दिया। तो हम आ जाते हैं यहाँ पे। तो चैप्टर नंबर फोर Animal kingdom हम कर रहे हैं, दो इसके पॉइंट है मेनली, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन और classification of animals. Basis of classification में क्या क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग? लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़ेंगे, जिसमें कि क्या क्या आ गया हमारा, सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आ गया, टिश्यू लेवल आ गया, ऑर्गन प्लेटीहेलमिन्थ्स में, और फिर फर्दर सब में organ system level of organisation आ गया, ठीक है। फिर इसमें हम डाइजेस्टिव, ये सर्कुलेटरी सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, फिर सिमेट्री पढ़ेंगे। सबसे पहले लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, फिर सिमेट्री है, फिर डिप्लोब्लास्टिक एंड ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, कि उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा है बॉडी ऑर्गन्स का, सिमेट्री। डिप्लोब्लास्टिक ट्रिप्लोब्लास्टिक दो जर्म लेयर हैं या तीन जर्म लेयर्स हैं। सिलोम यानी बॉडी कैविटी लूजली बोल दे रहे हैं फिलहाल। सेगमेंटेशन यानी कि बॉडी ऑर्गन्स के रेपिटेशन, नोटोकॉर्ड यानी कि एक मेसोडर्मली अराइज, मेसोडर्मली डिराइव्ड जो रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है, जो बॉडी को जब बॉडी इलोंगेट होने लगती है तो उसको एक सपोर्ट प्रोवाइड करता है।
तो ये चीजें हमारे पास, ये जो छह कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये छह कैरेक्टरिस्टिक्स बनेंगी बेसिस ऑफ classification, जिसके बेसिस पे हम सारे एनिमल्स को क्लासिफाई कर रहे हैं। तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो गया, सिमेट्री हो गई, डिप्लोब्लास्टिक ट्रिप्लोब्लास्टिक यानी जर्म लेयर हो गया, coelom, segmentation, notochord. Classification of animals में आपको क्या पता होना चाहिए? द फाइला, डिफरेंट फाइला। और तीसरे लेवल पे आप आएंगे, उनके अंदर फिर कैरेक्टरिस्टिक्स और ऑर्गेनिज्म भर दोगे, तो ये Animal kingdom आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स में हमारे पास एक तो ये वाला चार्ट है जो इंपॉर्टेंट है, लेकिन बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन जब आप पढ़ लेते हो तो ये आ, अभी जो जटिल लग रहा है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स लग रहा है, वो ईजी हो जाता है आपके लिए। तो just have patience. Porifera, Porifera के बाद Coelenterata, then Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा। इसके बाद फिर कॉर्डेटा में फर्दर अलग अलग वो हैं, क्लासेस हैं, उसको भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। सो ये चैप्टर जो है जस्ट इसी के बारे में है कि आपको बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन एक बार समझ में आ गया तो आधा काम हो गया। उसके बाद फिर इंडिविजुअल कैरेक्टरिस्टिक्स और जो ऑर्गेनिजम्स आप इसमें फिल कर दोगे तो वो सारा कंप्लीट आपका हो गया, ठीक है। तो अब आगे बढ़ने से पहले हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। यस, हम्म तो basis of classification, basis of classification में पहला क्या है हमारे पास? लेवल, लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। फिर क्या है? सिमेट्री। फिर क्या है? Germ layer, then coelom, then segmentation, then notochord.
Animal kingdom में दो चीजें हैं, पहली चीज क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स है ना, बेसिस ऑफ classification, फिर क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स, ठीक है।
Classification of animals.
बताओ बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में नंबर वन
सेलुलर लेवल, वो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन,
नहीं, level of organisation. Level of organisation is the first parameter, first basis. Second basis क्या है?
तो सिमेट्री है,
सिमेट्री। सेकंड बेसिस है सिमेट्री। थर्ड बेसिस क्या है? Germ layer. तो पहला हो गया लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, फिर हो गया सिमेट्री, फिर हो गया जर्म लेयर, फिर सिलोम, देन
सीलोम,
फिर सेगमेंटेशन, नोटोकॉर्ड।
एक एक करके बताते जाओ, ठीक है। तो इस टाइप से level of organisation, symmetry, germ layer, coelom, segmentation और नोटोकॉर्ड, ये सिक्स पैरामीटर्स हमारे पास हैं, ठीक है। दो और समझ लीजिए, दो क्या? डाइजेस्टिव और सर्कुलेटरी। बस सर्कुलेटरी में ओपन क्लोज खत्म। सर्कुलेटरी सिस्टम में ओपन होगा या तो क्लोज्ड होगा। ओपन यानी कि उसमें ब्लड साइनसेस होंगे, ठीक है, कैपिलरीज में नहीं होगा ब्लड, बंद नहीं होगा ब्लड, ऑर्गन्स जो हैं वो डायरेक्ट कांटेक्ट में रहेंगे ब्लड के। और क्लोज्ड वाला जो हमारे अंदर होता है कैपिलरीज में है, कहीं पर भी ना इस टाइप से नहीं है कि भाई ऑर्गन पूरा का पूरा ब्लड में बात हो, ऐसा नहीं है। तो और डाइजेस्टिव, डाइजेस्टिव क्या होगा? Complete, incomplete, that's it.
कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। कंप्लीट मतलब उसमें माउथ एनस अलग अलग होगा, और इनकम्प्लीट मतलब एक ही ओपनिंग होगी, वहीं से इनलेट वहीं से एग्जिट होगा, तो वो इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है। ठीक है, तो छह वो दो ये आठ हो गए, क्लियर हो गया। तो पहला लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा सिमेट्री, तीसरा जर्म लेयर, चौथा सिलोम, फिर पांचवा सेगमेंटेशन, छठा नोटोकॉर्ड, फिर सातवां डाइजेस्टिव सिस्टम, ट्रैक्ट कैसा, इनकम्प्लीट और कंप्लीट, फिर सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा, ओपन और क्लोज्ड। ये आठ आपको याद रखना है यहाँ पे, ठीक है, सिंपल। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं फाइला की। प्लूरल फाइला होता है इसलिए मैं फाइला बोलता हूं। फाइलम, एक एक फाइलम का नाम हम लेते हुए चलेंगे, ठीक है। पहले मैं बता दे रहा हूं, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा, ठीक है ना। तो एक एक करके आप बताएंगे इसको, इसको भी याद कर लेंगे।
Porifera,
Porifera,
Coelenterata या Cnidaria,
next, hmm, next,
Ctenophora,
next,
Platyhelminthes,
next,
Aschelminthes,
next,
Annelida,
next, next,
Arthropoda,
Mollusca,
next,
Echinodermata,
फिर,
Hemichordata, Chordata,
फिर,
Chordata,
चलो अब बिना देखे बताओ, पहला क्या, पोरीफेरा, फिर सिलेंट्रेटा, फिर टीनोफोरा, फिर प्लेटीहेलमिन्थ्स, फिर
Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes,
Aschelminthes,
एस्केलमिन्थ्स, फिर एनेलिडा,
Aschelminthes,
Annelida,
फिर आर्थ्रोपोडा,
Annelida,
Mollusca,
फिर मोलस्का, फिर
Arthropoda, Mollusca,
Echinodermata,
Echinodermata.
देन
Hemichordata,
और अल्टीमेटली
Chordata.
कॉर्डेटा, ठीक है। चलो, तो अब यहां पर हम एक एक करके इन चीजों को और फिर फर्दर ऐड करते हैं। तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में क्या, सेल्यूलर, टिश्यू, ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम, चार चीजें याद रहेंगी। Cellular level of organisation, tissue level of organisation, organ level of organisation, organ system level of organisation, ठीक है। सेल्यूलर किसमें आएगा?
Porifera,
हाँ, सेल्यूलर में क्या आएगा, पोरीफेरा। सिलेंट्रेटा आ गया टिश्यू लेवल में, ऑर्गन में आ गया प्लेटीहेलमिन्थ्स और प्लेटीहेलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स, प्लेटीहेलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स नहीं, एस्केलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स, यहां पर organ system level of organisation होगा। ओके, इसके बाद हमने बात कर ली डाइजेस्टिव सिस्टम। ऑर्गन सिस्टम में जो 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 वो है कौन, एस्केलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स, जो ऑर्गन सिस्टम है, इस ऑर्गन सिस्टम में different group of animals different complexity show करते हैं। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम का होना यानी कि ऑर्गन सिस्टम तो है, लेकिन ये डाइजेस्टिव सिस्टम डिफरेंट टाइप से कॉम्प्लेक्सिटी शो करता है। जैसे प्लेटीहेलमिन्थ्स, प्लेटीहेलमिन्थ्स की बात करें, प्लेटीहेलमिन्थ्स के अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है, only a single opening, only a single opening होगा तो कैसा हो जाएगा ये, incomplete digestive tract. Complete digestive tract कहां होगा, जिसमें माउथ और एनस दोनों होगा। कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कहां से शुरू होता है? एस्कहेलमिन्थ्स, ठीक है, याद रहेगा, एस्कहेलमिन्थ्स से कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। प्लेटीहेलमिन्थ्स तक, प्लेटीहेलमिन्थ्स में कैसा है? इनकम्प्लीट, और उसके बियॉन्ड जो है कंप्लीट है। फिर सर्कुलेटरी सिस्टम देख लेते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम में ओपन और क्लोज्ड है। ओपन अभी हमने डिस्कस किया, ओपन क्लोज्ड कैसा था, ठीक है। तो यहां पर हार्ट मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता भाई, ठीक है। अब जैसे कॉकरोच है उसमें हार्ट होता है लेकिन ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है, तो ऐसा हम ये हार्ड एंड फास्ट नहीं कह सकते कि ओपन होगा तो इसमें हार्ट होगा या नहीं होगा। और क्लोज्ड में भी नहीं कह सकते क्योंकि क्लोज्ड में वो है, कौन है, तो सिफेलोकॉर्डेटा में आएगा। सिफेलोकॉर्डेटा एक ऐसा कॉर्डेट है जिसके पास हार्ट नहीं है फिर भी क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, तो हम ये नहीं कहेंगे कि हार्ट होना या ना होना उससे डिसाइड होगा कि ओपन या सर, ओपन है या क्लोज्ड है। कैपिलरी ये डिसाइड करेगी बेटा, कैपिलरीज यहाँ पर एब्सेंट रहती हैं, यहाँ पर प्रेजेंट रहती हैं, प्रेजेंट होंगी तो क्लोज्ड होगा, ठीक है। Arteries, veins and capillaries, mainly capillaries यहाँ पर मायने रखती हैं। चलिए आगे देखते हैं सिमेट्री। सिमेट्री क्या कि जो एनिमल का ऑर्गेनाइजेशन है, अब उसमें जो जो ऑर्गन्स हैं वो ऑर्गन्स जो हैं किसी एक पर्टिकुलर लाइन के दोनों तरफ किस टाइप से अरेंज्ड हैं, ठीक है। अगर सिमिलर पैटर्न मिल रहा है तो एक सिमेट्री मानी जाएगी, अगर कुछ पैटर्न ही नहीं है किसी भी लाइन के अराउंड तो उसको हम कहेंगे एसिमेट्रिक, ठीक है। फॉर एग्जांपल पोरीफेरा आ जाता है यहाँ पे दोबारा से, ये फाइला बार बार आते रहेंगे, ठीक है। पोरीफेरा कैसा होगा? मोस्टली एसिमेट्रिक। मोस्टली एसिमेट्रिक कहने का मतलब क्या है? बात यह कि some sponges are radial also, that's why ऐसा लिखा है। तो पोरीफेरा का हो गया। इसके बाद हम बात करते हैं सिलेंट्रेटा की। सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा ये दोनों रेडियल हो जाते हैं, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। ये तीनों कैसे हो जाएंगे? रेडियल। रेडियल कहने का मतलब क्या है कि बॉडी ऑर्गन जो है वो इस टाइप के हैं कि उनको अगर आप यहां से ऊपर से देखते हो तो उनकी बॉडी इस टाइप से दिखाई देगी और उनके सेंटर से पास होता हुआ कोई भी स्ट्रेट लाइन उनको टू इक्वल हाफ में डिवाइड करने की कैपेसिटी रखता है, ठीक है। So for the sake of studying them we have to divide their body into two equal half, okay. और इसको हम करते टाइम ये भी चेक कर लेते हैं कि उनमें सिमेट्री है नहीं है, ठीक है। एक तरफ का आपने सेक्शन ले लिया तो आपको दूसरी तरफ का पता चल जाएगा ना, ज़्यादा एक्सटेंसिवली उसका एनाटॉमिकल डाइसेक्शन करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है। तो स्टडी करने के लिए हम सिमेट्री को देखते हैं। तो इकाइनोडर्मेटा, टीनोफोरा और सिलेंट्रेटा ये रेडियल सिमेट्रिकल होते हैं, रेडियली सिमेट्रिकल होंगे। पोरीफेरा में मोस्टली एसिमेट्रिक और सम रेडियल होंगे। अच्छा, इसके बाद हम बात करते हैं इसकी
क्रैब जो डायग्राम हमें दिया हुआ है यहाँ पर 4.1b, ऊपर ये रहा रेडियल सिमेट्रिकल का 4.1a, तो इसमें आप देख रहे हो किस टाइप से इसकी बॉडी रेडियल है, ठीक है। कोई भी प्लेन जो है टू इक्वल हाफ में इसको डिवाइड कर देगा। तो बाइलेटरल सिमेट्री में क्या है, एक लाइन जो पास हो रही है एक पर्टिकुलर एक्सिस से, यानी कि सेंट्रल बॉडी एक्सिस से, वो टू इक्वल हाफ में डिवाइड कर देती है बॉडी को, ठीक है। अगर ऐसा है बाइलेटरल, बाइलेटरल बाई मतलब दो, लेटरल मतलब दोनों तरफ, मतलब लेटरल मतलब साइड में, लेटरल मतलब साइड, बाई मतलब दोनों, तो दोनों साइड में इक्वल सिमेट्री जिसकी है वो बाइलेटरली सिमेट्रिकल हो गया। इज दिस क्लियर, है ना। तो हम बात कर रहे हैं क्या, आ, मैं यहाँ पर लिख दूं, यहाँ पर जो क्वेश्चन का पॉइंट भी आता है वो भी आप समझ लीजिए कि for the first time bilateral symmetry appears in platyhelminths, platyhelminths onwards. मैं यहां पर बेटा एक्सेप्शन अभी नहीं लिख रहा हूं, ठीक है, जिससे कॉम्प्लेक्स ना हो जाए, अभी यहां पर मैं नहीं लिख रहा हूं। तो प्लेटीहेलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स बाइलेटरल सिमेट्री अभी फिलहाल आप याद कर लीजिए, बीच बीच में एक्सेप्शंस भी आते हैं। पहला एक्सेप्शन तो ऊपर ही लिखा हुआ है इकाइनोडर्मेटा, प्लेटीहेलमिन्थ्स के काफी बाद आता है वो, लेकिन कैसा है, रेडियली सिमेट्रिकल है, स्टारफिश वगैरह, ठीक है। तो बाइलेटरल सिमेट्रिकल, बाइलेटरल सिमेट्री या बाइलेटरली सिमेट्रिकल ये बोलेंगे, ठीक है। तो सिमेट्री हो गया क्लियर, एसिमेट्रिक या सिमेट्रिक। अगर सिमेट्रिक है तो रेडियली सिमेट्रिकल हो सकता है, बाइलेटरली सिमेट्रिकल हो सकता है, ठीक है ना। एक और इसमें ऑप्शन आता है बाई रेडियल, उसको भी डिस्कस करेंगे, कॉम्प्लेक्स ना हो इसलिए अभी हमने नहीं किया है। आगे बढ़ते हैं जर्म लेयर पे। जर्म लेयर क्या होती है, जब एम्ब्रियो बनता है तो एम्ब्रियो यानी कि जाइगोट की डेवलपिंग स्टेज, ठीक है, जब जाइगोट डेवलप होकर ऑर्गन नहीं बना रहा है अभी, ठीक है, ऑर्गन बनने से पहले की स्टेज है, लेकिन जाइगोट के बाद की स्टेज है, डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो। अब उस डेवलपिंग एम्ब्रियो में यहां पर स्पेशलाइज्ड लेयर्स बनती हैं बेटा, ठीक है, स्पेशलाइज्ड लेयर्स आर फॉर्म्ड, ठीक है, कब, ड्यूरिंग,
सर एक बार वापस बता दो।
हाँ, एम्ब्रियोनिक, ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। तो जर्म लेयर क्या है, जर्म लेयर है कि specialised layers are formed during embryonic development, ठीक है, कब, जाइगोट के बाद से हम बात कर रहे हैं, और अभी ऑर्गेनोजेनेसिस यानी कि ऑर्गन नहीं बने हैं अभी, ठीक है, इससे पहले पहले की बात कर रहे हैं, ठीक है। इस दौरान यहां पर स्पेशलाइज्ड लेयर्स बनती हैं, ठीक है, इनको हम कहते हैं जर्म लेयर्स। इन्हीं जर्म लेयर्स से सारे ऑर्गन्स बनेंगे। तो ये जर्म लेयर्स जो हैं
अगर दो होंगी यानी कि एक्टोडर्म और एंडोडर्म, तो ऑर्गेनिज्म कैसा हो जाएगा? डिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। और अगर इसमें जुड़ जाएगा मीजोडर्म भी तो ऑर्गेनिज्म हो जाएगा ट्रिप्लोब्लास्टिक। Is this clear? ये देखो एक्टोडर्म बाहर है, एंडोडर्म अंदर है। ये बेटा बॉडी कैविटी, मतलब बॉडी कैविटी कौन सी? गट, दिस इज गट। और ये है इसकी बॉडी कैविटी। मीजोग्लिया यहां पर भरा हुआ है जो डिप्लोब्लास्टिक है, जिसमें मीजोडर्म नहीं है। अब यहां पर मीजोडर्म भी है। ये ये जो ये जो देख रहे हो आप, ये वाला पोर्शन जो है, ठीक है, एंडोडर्म और एक्टोडर्म के बीच में ये मीजोडर्म है। तो अगर मीजोडर्म नहीं होगा तो इसके डायग्राम के बेसिस पे आपसे पूछ लेंगे तो आप बता सकते हो कि वहां पर जहां पर मीजोडर्म नहीं होता, यानी डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म में, what substances present between ectoderm and endoderm और the filler substances what, the mesoglea, ठीक है, it is the filler substance, filler material. अच्छा, इसको हम क्या कहें, ये ये अनडिफरेंशिएटेड होती है। अनडिफरेंशिएटेड मतलब कि ये एक्टो में नहीं काउंट होगी, एंडो में भी काउंट नहीं होगी, दोनों का सिक्रीशन है ये, ठीक है, जो बीच का मटेरियल फिल कर रहा है। जैसे कि हमने वो पढ़ा था ना, एपिथेलियल टिश्यू और नीचे कनेक्टिव टिश्यू, बीच में बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है जो कि दोनों के प्रोडक्ट से बनती है, वही है, वैसा ही है। तो कौन कौन आएंगे इसमें? अब ये देखो, ट्रिप्लोब्लास्टिक में क्या बोल दिया, प्लेटीहेल्मिन्थ्स टू कॉर्डेट, यानी कि प्लेटीहेल्मिन्थ्स से पहले वाले सारे कैसे होंगे, डिप्लो होंगे, ठीक है, ये इतना क्लियर हो गया भाई। अब पोरीफेरा में कैसा level of organisation, cellular, Coelenterata में टिश्यू, ऑर्गन किसमें, प्लेटीहेल्मिन्थ्स में, और प्लेटीहेल्मिन्थ्स के बाद जितने भी आते हैं उन सब में कैसा होगा, organ system. Complete digestive tract किसमें होगा, एस्केलमिन्थ्स ऑनवर्ड्स में, और इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट किसमें होगा, प्लेटीहेल्मिन्थ्स में। इससे पहले भी होगा, सिलेंट्रेटा में भी होगा, एग्जाम्पल प्लेटीहेल्मिन्थ्स दिया हुआ है। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो ओपन और क्लोज्ड ये दो होते हैं, अभी हमने इसमें एग्जांपल नहीं लिया है। ओपन में आप कॉकरोच, अगर एग्जांपल यहाँ पर लेना ही है आपको तो ओपन में कॉकरोच एग्जांपल ले लो, क्लोज में ह्यूमन बीइंग ले लो या एनालिड ले लो ले लो। सिमेट्री में एसिमेट्रिक, कोई सिमेट्री नहीं है तो सिमेट्रिक होगा तो रेडियली या bilaterally. Diploblastic triploblastic germ layer की बे, के बेसिस पे है, एक्टोडर्म एंडोडर्म दो होंगे तो दो जर्म लेयर होंगी डिप्लोब्लास्टिक, तीसरी जर्म लेयर आ जाती है मीजोडर्म, तो हो जाएगा क्या, ट्रिप्लोब्लास्टिक। अब ये जो मीजोडर्म है इसकी जगह डिप्लोब्लास्टिक में क्या रहता है, अनडिफरेंशिएटेड लेयर होती है जिसको हम कहते हैं मीजोग्लिया। अच्छा, अब सिलोम की बात करते हैं। Presence or absence of a cavity between the body wall and the gut wall is very important in classification. कहने का क्या मतलब, 4.3 डायग्राम की बात करें तो तीन डायग्राम है हमारे पास, और ये इन डायग्राम का एंगल क्या है, एंगल है बेटा ऊपर, एंटीरियर एंगल है, ठीक है, यानी कि ये रहा ऑर्गेनिज्म, मैं फिर से वही वाला ऑर्गेनिज्म बना रहा हूं लेकिन थोड़ा सा अलग तरीके से बना रहा हूं।
ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं, इन सारे डायग्राम का एंगल यहां ऊपर है, ठीक है, इसलिए आपको इस टाइप से दिखाई दे रहा है। हम लोग इसको इस लेवल पे भी करेंगे, दूसरे तरीके से भी करेंगे, समझेंगे। अब देखो, अगर मैं ये कहूं, ठीक है, डायग्राम देख रहे हो, यहां पर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है किसके किसके बीच में, बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में, ठीक है ना। बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में क्या प्रेजेंट है, मेम्ब्रेन, यानी कि इनके बीच में ये पूरी जो जगह है, ये वाली जो जगह है, ठीक है, ये जगह किसमें बंद है, किसमें बंद है, मेम्ब्रेन में बंद है ना। और इस मेम्ब्रेन का ओरिजिन पता है क्या है, मीजोडर्मल। ये बात समझ आ रही है, ठीक है। तो मेम्ब्रेन है, ये मेम्ब्रेन कहां प्रेजेंट है, बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में, ठीक है। अब आप इन तीन जो ये जो तीन तीन जो डायग्राम बने हुए हैं, इन डायग्राम को समझ लो। देखो, सबसे पहले जो डायग्राम 4.3 है उसका ए देखो, ए क्या है, सिलोमेट। सिलोमेट में क्या है, सिलोमेट में क्या है, बाहर की तरफ ये ये एक्टोडर्म है बेटा, और यानी कि ये जो बॉडी वॉल है, और ये है इसकी गट वॉल, BW और GW, बॉडी वॉल और गट वॉल, इसके बीच में, ठीक है, ये जो ये जो पूरी वाइट कैविटी है, ठीक है, ये वाली, ये वाइट कैविटी है लाइंड बाय व्हाट, ये जो रेड लेयर है, रेड लेयर कौन सी है, यही है बेटा mesodermally arised membrane, mesodermally arised membrane, जिसको आपने सुना होगा नाम है पेरिटोनियम, ठीक है, सुना है पेरिटोनियम। और यहां पर ये जो बाकी का एरिया बच गया, ये जो बीच का एरिया है, ये वाला जो है, ठीक है, ये सारा एरिया, ये वाला, ठीक है, ये कहलाएगा क्या, सिलोम, ठीक है। तो अब मैं जो कहने जा रहा हूं आप सुनिए उसको। बॉडी कैविटी यानी कि ये ये, ठीक है, body cavity internally lined by a mesodermally arised membrane is known as coelom. Agree करते हैं क्या? दोबारा बोलूं, body cavity internally lined by mesodermally arised membrane is known as coelom. मैं लिख देता हूं यहां पे, या इंटरनली ना भी बोला, एक्सटर्नली लाइंड थोड़ी होगी। Body cavity lined by, simply body cavity lined by mesodermally arised membrane, is called coelom.
Sir वो पेरिटोनियम वाला वापस बता दें।
उसी मेम्ब्रेन को पेरिटोनियम कहते हैं। यही जो मीजोडर्मली अराइज मेम्ब्रेन है इसी का नाम है पेरिटोनियम। पेरिटोनियम कुछ अलग नहीं है, वही मेम्ब्रेन, वही मीजोडर्मली अराइज मेम्ब्रेन जो कि बॉडी वॉल को, इसको मैं फिर से एक बार जूम करके फिर बता रहा हूं, देखें बॉडी वॉल को अंदर से लाइन किया हुआ है और गट वॉल को बाहर से लाइन किया हुआ है। क्या ये बात समझ में आ रही है? बॉडी वॉल को अंदर से लाइन किया हुआ है और गट वॉल को बाहर से लाइन किया, ये गट वॉल है इसको बाहर से लाइन किया हुआ है, ठीक है। अब बॉडी वॉल को अंदर से लाइन करने की वजह से और गट वॉल को बाहर से लाइन करने की वजह से जो ये कैविटी है ये बंद गई, ठीक है। किसमें बंद हो गई? इस मेम्ब्रेन में, ठीक है। इसी को हमने कहा सिलोम, इसी को हमने क्या कहा है? Coelom. Is this clear?
Okay sir.
Okay okay बेटा,
हाँ जी सर। Yes sir.
ये, अ, 4.3 का ए तो देख लिया आपने, सिलोमेट, बी देख लो स्यूडोसिलोमेट। अब देखो ये जो मेम्ब्रेन है ये मेम्ब्रेन पूरी लाइन ना करके पाउचेज में बंद हो जाए, ठीक है। तो ये जो, ये जो एरिया है, ये वाला एरिया, ये तो सराउंड नहीं हुआ ना बेटा, ये तो सराउंड हुआ नहीं, ठीक है। तो मीजोडर्मल मेम्ब्रेन के पैचेस प्रेजेंट हैं, तो ये पूरी कैविटी उसमें बंद नहीं हो पाई, छोटे-छोटे पाउचेज आ गए, ठीक है। इस टाइप की कैविटी को क्या कहोगे? स्यूडोसिलोम, ठीक है, ओके। और अगर वहां पर केवल बॉडी वॉल हो और गट वॉल हो और यहां पर क्या है, ये मीजोडर्मली अराइज्ड मेम्ब्रेन है तो बेटा, लेकिन इस मेम्ब्रेन के अंदर कोई कैविटी नहीं है, ठीक है। तो यहां पर मीजोडर्मली मीजोडर्मल मेम्ब्रेन के होने के बावजूद ये ऑर्गेनिज्म कैसा कहलाएगा? Acoelomate. Acoelomate. Is this clear?
Ji sir.
Yes sir.
हाँ जी सर।
Clear है बेटा? दोबारा बताऊं?
नहीं सर हो गया।
ठीक है, ओके। तो प्रेजेंस और absence of a cavity between the body wall and the gut wall is very important in classification, ठीक है। एक तो ये बात हो गई। एक और चीज, इसको हम पढ़ लेते हैं, अभी पढ़ेंगे, ठीक है। एक और चीज, बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच की कैविटी। देखो सिलोम हेडिंग है और सिलोम के अंतर्गत बताया जा रहा है कि प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ ए कैविटी, ध्यान देना, between the body wall and the gut wall, ठीक है। मैं आपको दिखाना चाहता हूं, आ, मैं यहां पर बना देता हूं डायग्राम हाइड्रा का, ठीक है। अब इस हाइड्रा में बेटा ये बॉडी वॉल है, ठीक, ये गट वॉल है, और ये इसके गट के अंदर की कैविटी है, यार मतलब गट है इसकी, ठीक है। तो इसको भी हम कैविटी बोलेंगे या नहीं बोलेंगे ये बताओ पहले मुझे, बताओ, बोलो बोलो जल्दी, कैविटी बोलोगे या नहीं बोलोगे?
नहीं।
अच्छा क्या बोलोगे फिर?
गट।
तो गट के अंदर ये कैविटी नहीं है, हमारी एलिमेंट्री कैनाल में कैविटी नहीं है, वो कैविटी तो है ही।
कैविटी तो है ही मैम।
हम इसको बॉडी कैविटी तक बोल सकते हैं क्योंकि इसके बॉडी के अंदर है cavity, general English word use करें हम। और यहीं पे बात आ जाती है NCERT अच्छे से पढ़ने की, ठीक है। क्या बोल दूं मैं? मैं बोल दूं कि मैं समझाना चाह रहा हूं एक्चुअली आप लोगों को कि जिससे आप समझ पाओ बॉडी कैविटी वर्सेस सिलोम, ये ठीक है। बॉडी कैविटी तो इसमें भी है, सिलेंट्रेट में भी है बॉडी कैविटी, ठीक है। अरे बॉडी कैविटी स्पॉन्ज में भी है, ये देखो ना, इसके अंदर बॉडी कैविटी होगी तो इसके अंदर ये अगर सेक्शनल व्यू करके देखें, हम देखते भी तो हैं, इस टाइप से बनाते हैं ना, यहां पर रेडियल कैनाल सिस्टम बनाते हैं ना ऐसे, यस, यहां से पानी एंटर करता है, ये पोर्स हैं, है ना, ये सेक्शनल व्यू है, पोर्स हैं, तो ये क्या हो गई, ये बॉडी कैविटी है। लेकिन ये बॉडी कैविटी या ऊपर सिलेंट्रेटा वाली बॉडी कैविटी बेटा ये सिलोम नहीं है। क्यों? क्योंकि NCERT कहती है क्या कि सिलोम किसको कहोगे, the cavity between the body wall and the gut wall. अब आ जाओ दोबारा से यहां पे, ये देखो ये क्या है, बॉडी वॉल, और, और ये क्या है, ये है गट वॉल। बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में क्या है, कुछ नहीं, कोई कैविटी नहीं है यहाँ पे, कोई कैविटी है ही नहीं, तो सिलोम कैसे बोलोगे, नहीं बोल सकते। एक और बात, सिलेंट्रेटा क्या है बेटा, डिप्लो है या ट्रिप्लो है? प्लेटीहेलमिन्थ्स से ट्रिप्लो स्टार्ट होता है, तो सिलेंट्रेटा प्लेटीहेलमिन्थ्स के पहले है या बाद में है?
तो पहले।
पहले है, तो ये डिप्लो हुआ।
हाँ।
डिप्लो हुआ इसका मतलब क्या है, इसमें मीजोडर्म होगी या नहीं होगी?
नहीं।
नहीं होगी।
जब मी हाँ, जब मीजोडर्म ही नहीं है तो इसकी कैविटी को लाइन कौन करेगा, ये भी तो प्रॉब्लम है। इसलिए इसके अंदर बॉडी कैविटी भले ही हो लेकिन वो सिलोम नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब मैं दूसरा सेंटेंस पढ़ रहा हूं, ठीक है, अब मैं दूसरा सेंटेंस पढ़ रहा हूं, उसको आप देखिए और ज्यादा क्लियर हो जाएगा।
NCERT में लिखा है क्या? The body cavity which is lined by mesoderm, देख रहे हो? और क्या क्लियर करके लिखेंगे कि the body cavity which is lined by mesoderm is called coelom, otherwise that will not be called coelom, and to be called as coelom there is a need of mesoderm lined cavity, and mesoderm lined cavity it means mesoderm से अराइज मेम्ब्रेन चाहिए। तो मेसोडर्म किस में आएगा बेटा? ट्रिप्लोब्लास्टिक में। ट्रिप्लोब्लास्टिसिटी कहां से शुरू होती है? ये लिखा हुआ है क्या? क्या? प्लेटीहेल्मिन्थ्स। तो ये क्लियर हो गया ना। मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि कैसे स्पॉन्जेस और सिलेंट्रेट्स में बॉडी कैविटी तो होती है, लेकिन डिप्लोब्लास्टिक होने के कारण वहां पर मेसोडर्म नहीं है और मेसोडर्म स्प्लिट नहीं हुई है, मेसोडर्म ने कोई कैविटी वहां पर नहीं लाइन की हुई है, इसलिए वहां पर कोई सिलोम नहीं है। ठीक है, अब मैं आगे पढ़ रहा हूं। Animals possessing coelom are called coelomates. Coelomates कौन कौन है? कौन कौन है? Annelid, mollusc, arthropod, echinoderm. Annelid, mollusc, arthropod और इकाइनोडर्म, हेमिकॉर्डेट और कॉर्डेट। कहने का मतलब क्या, एस्केल्मिन्थ्स के बाद वाले सारे के सारे क्या हैं? सिलोमेट हैं। यहां पर कोई एक्सेप्शन नहीं आता बेटा। ऑर्गेनिज्म एक बार इवॉल्व हो गया तो इवॉल्व हो गया, वो सिमेट्री वाली बात नहीं है यहां पर, ठीक है, हैबिटेट पे डिपेंड नहीं करता। अब ये होगा ही होगा, वहां पर ये एवोल्यूशन हो गया, सेल्स का कॉम्प्लेक्स अरेंजमेंट हो गया, तो अब ये बना रहेगा। तो सिलोमेट ऑर्गेनिज्म, सिलोमिक ऑर्गेनिज्म कौन कौन से हैं? एनेलिडा ऑनवर्ड्स। अच्छा, in some animals the body cavity is not lined by mesoderm, instead mesoderm is present as scattered pouches in between the ectoderm and endoderm. ये वाला, ये वाला जो डायग्राम है, ठीक है। Such a body cavity is known as pseudocoelom and the organism is known as pseudocoelomate. कौन है? एस्केल्मिन्थ्स, ठीक है, एस्केल्मिन्थ्स में ऐसा होता है। आप कहेंगे सर प्लेटीहेल्मिन्थ्स में तो ट्रिप्लोब्लास्टिसिटी आ गई, तो प्लेटीहेल्मिन्थ्स क्यों नहीं स्यूडोसिलोमेट या प्लेटीहेल्मिन्थ्स क्यों नहीं सिलोमेट की कैटेगरी में आता है? बात यह है कि वहां लेयर आई है, लेयर आने के बाद रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स बने हैं, ठीक है, मेसोडर्म से, ओके। लेकिन वहां पर मेसोडर्म इतनी ज्यादा स्पेशलाइज नहीं हुई। आप कहेंगे क्यों? बात यह है हैबिटेट और हैबिट वैसा नहीं है कि इसको इतनी ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी की रिक्वायरमेंट हो। मेजॉरिटी जो है वो तो है, वो है पैरासाइट्स हैं भाई। टीनिया सोलियम यहीं पे आता है, टीनिया सेजिनाटा, इकाइनोकोकस यहीं से रिजेंबल वो बिलोंग करते हैं, फेशियोला हिपेटिका यहीं आता है, ठीक है ना। तो the animals in which body cavity is absent, absent होगी तो क्या? एसिलोमेट। कौन? प्लेटीहेल्मिन्थ्स जिसकी बात की। क्या सिलोम सबको क्लियर हो पाया? बताएं
हाँ जी सर।
Yes sir.
क्या जरूरी है सिलोम होने के लिए?
हाँ जी सर।
सीलोम होने के लिए क्या जरूरी? मीजोडर्म।
मीजोडर्म। अगर मीजोडर्म होने के बावजूद भी सिलोम ना हो तो यानी क्या मतलब है, क्या केस है,
एसिलोमेट,
क्यों ऐसा क्यों है कि मीजोडर्म आने के बाद भी वहां पर सिलोम नहीं कह रहे हम, क्या बात,
क्योंकि क्योंकि वो है ही नहीं वहां पे, वो दोनों बॉल जुड़ गई एकदम।
बॉल जुड़ गए नहीं, यानी कि वहां पर कैविटी नहीं प्रेजेंट है, मीजोडर्म ही प्रेजेंट है। बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में पूरी की पूरी मीजोडर्म प्रेजेंट है। मीजोडर्म देखो, ये देखो, ये मीजोडर्म है, मीजोडर्म, मीजोडर्म जब स्प्लिट होती है, मीजोडर्म स्प्लिट होगी तो उसके अंदर कैविटी बनेगी। एक तरफ बॉडी वॉल है, एक तरफ गट वॉल है, बीच में मीजोडर्म है। जब मीजोडर्म स्प्लिट होना शुरू होती है, इसके अंदर कैविटी बनती है, इसको हम सिलोम कहते हैं। तो वहां पर मीजोडर्म है तो बॉडी वॉल और गट वॉल के बीच में, लेकिन मीजोडर्म वहां पर स्प्लिट नहीं हुई है, ठीक है,
जी सर।
ऐसा। चलिए आगे बढ़ते हैं सेगमेंटेशन की तरफ। बिल्कुल सीधा साधा कंसेप्ट है सेगमेंटेशन, चाहे तो बॉडी के बाहर की तरफ एक्सटर्नली, चाहे बॉडी के अंदर की तरफ इंटरनली। हमारे पास सीरियल रेपिटेशन हो एटलीस्ट कुछ ऑर्गन्स का, एटलीस्ट कुछ ऑर्गन्स का। कहने का मतलब क्या, हमारे पास क्या है, स्पाइनल कॉर्ड है, हमारे पास स्पाइनल कॉर्ड है और हमारे पास वर्टिब्री है। वर्टिब्री रिपीटेड होती है ना, C seven, T H twelve, L five, S one, C O one, ठीक है ना। तो बारह सात उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, पच्चीस छब्बीस, ठीक है। तो ये देखो कितना रेपिटेशन है यहाँ पे। और स्पाइनल कॉर्ड से जो स्पाइनल नर्व्स निकल रही हैं दोनों तरफ, ठीक है, उनका भी रेपिटेशन है। तो हम कैसे कहलाएंगे, सेगमेंटेड कहलाएंगे, ठीक है। प्लस अर्थवर्म, अर्थवर्म में देखो तो एक्सटर्नल सेगमेंटेशन है बेटा, बहुत ज्यादा। एक्सटर्नल सेगमेंटेशन कैसे है, यस, एनालिड में देखो कितना सेगमेंटेशन है, ये सारे बॉडी सेगमेंट्स हैं, हाँ ठीक है, ये सारे सेगमेंट्स हैं, इसके बॉडी सेगमेंट्स हैं।
हाँ वो मेटामर्स।
यहाँ पर भी निरीज में भी ये सारे जो हैं एक एक करके ये सारे बॉडी सेगमेंट्स हैं इसके, ठीक है। तो रेपिटेशन ऑफ एक्सटर्नल और internal organs, at least some organs, ठीक है, वो कहलाता है क्या, सेगमेंटेशन का फिनोमिना या मेटामेरिक सेगमेंटेशन कहलाता है, ठीक है। पैटर्न को कहा है मेटामेरिक सेगमेंटेशन, फिनोमिना को कहा है metamerism. Is this clear?
Yes.
हाँ जी sir.
Talking about notochord now. Notochord is mesodermally derived. आप कहेंगे सर सेगमेंटेशन में सेगमेंट किससे अराइज होने चाहिए? अरे किसी से भी, वो ऑर्गन पे डिपेंड करेगा कि उस ऑर्गन का एम्ब्रियोनिक ओरिजिन क्या है, कुछ भी हो उसका ओरिजिन, ठीक है, ओरिजिन पे बात नहीं है, उस ऑर्गन का रेपिटेशन होना चाहिए, किसी भी ऑर्गन का, एटलीस्ट सम और ऑल ऑर्गन्स का रेपिटेशन होना चाहिए। अच्छा, यहां पर ना एक पॉइंट आता है, वो भी हम यहां पर डिस्कस कर लेते हैं। आपके सामने इस टाइम पर है कौन, टीनिया सोलियम। टीनिया सोलियम में आप देख रहे हो बेटा, ये भी सेगमेंट्स हैं इसके सारे ना, ये सेगमेंट्स हैं, लेकिन लेकिन बात क्या है, ये कहलाता है स्यूडो सेगमेंटेड। क्यों कहलाता है? बात यह है कि यहां पर ये जो आप, आप, अ, सेगमेंट्स देख रहे हैं, जिन सेगमेंट्स को हम क्या बोल देते हैं, प्रोग्लोटिड्स बोल देते हैं। ये जो प्रोग्लोटिड्स हैं इनके सर्टेन नंबर नहीं है बेटा, इनका नंबर सर्टेन नहीं है, ठीक है। यानी कि 500-800 जनरल होता है, लेकिन ये 1000-1200 तक भी जा सकता है, ठीक है। किसी में ज-, किसी में होगा इतना, किसी में नहीं होगा। इसका मतलब क्या, इट इज नॉट फिक्स, ठीक है, it is not having an embryological basis, इसका कोई एम्ब्रियोलॉजिकल बेसिस नहीं है। जैसे हमारे पास क्या है, हमारे पास वर्टिब्री होती हैं, चलो ठीक है, सेगमेंटेड तो होती है ना भाई, 33 होती हैं, बाद में फ्यूज होकर 26 हो जाती हैं। लेकिन स्पाइनल नर्व जो होती हैं, स्पाइनल नर्व तो हमारे पास 31 पेयर ही हैं, पहले भी वही है, उतने भी बाद, बाद में भी वही है, ठीक है। तो वर्टिब्री देख लो आप, स्पाइनल नर्व देख लो, इनका एम्ब्रियोलॉजिकल बेसिस है, एम्ब्रियो में भी आप इनको देख सकते हो, ठीक है। लेकिन यहां और हर, हर ह्यूमन बींग्स में यही कंडीशन होगी। आर्थ्रोपोड को देख लो, आर्थ्रोपोड में क्या होगा, आर्थ्रोपोड में होगा आपका हेड होगा, थोरेक्स होगा, एब्डोमेन होगा, ठीक है। एब्डोमेन में 10 सेगमेंट होंगे तो 10 ही होंगे। थोरेक्स में प्रोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स, मीजोथोरेक्स है तो होगा ही। हेड एक होता है तो सारे कॉकरोचेस में हेड एक ही होगा। तो ये सेगमेंटेशन सब में इक्वल है। यहां पर सेगमेंटेशन 26 सब में मिलेगा, 31 पेयर सब में मिलेगा, लेकिन यहां पर ऐसा कुछ फिक्स नहीं है। So embryologically it is not fix, not certain, uncertain है। दैट्स वाई इस टाइप के सेगमेंटेशन को क्या बोलेंगे हम बेटा, स्यूडो सेगमेंटेशन। बात समझ में आ गई क्या?
हाँ जी सर।
Yes sir.
देखिए आगे नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड देखें तो यहां पर हमें पता चलता है कि mesodermally arised, mesodermally derived rod like structure होता है which is formed on the dorsal side. दो कंडीशन दे दी पहले ही सेंटेंस में, during embryonic development in some animals, ठीक है। 1 2 3 4 5, पांच कंडीशन दे दी। पहली क्या कंडीशन है?
सर
हाँ जी बेटा,
एक क्वेश्चन है।
हाँ बोलो।
डोर्सल साइड मतलब पीछे वाला साइड?
डोर्सल साइड यानी कि बैक साइड, यानी कि ये रहा ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ये इसकी डोर्सल, ये इसकी वेंट्रल साइड, ये एंटीरियर, ये पोस्टीरियर साइड और ये लेटरल साइड।
या ठीक है।
तो क्या क्या कंडीशन आ गई यहां पर? पहला, मीजोडर्मल होनी चाहिए ये रॉड लाइक स्ट्रक्चर जो है। दूसरा, डोर्सल साइड में होनी चाहिए बेटा। तीसरा, एम्ब्रियोनिक ओरिजिन होगा इसका, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान होनी चाहिए, एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेजेस में होनी चाहिए, और सब में नहीं होती, इन नॉट ऑल एनिमल्स।
ठीक है, बट सम, कुछ में ही मिलेगा, यानी हर एनिमल की कैरेक्टरिस्टिक नहीं है बेटा ये। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या हर एनिमल की कैरेक्टरिस्टिक है? बताओ जरा मुझे, बताओ।
हाँ सर।
है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन भाई सेल्यूलर होगा, टिश्यू होगा, ऑर्गन होगा, ऑर्गन सिस्टम होगा, कुछ तो होगा। सर्कुलेटरी सिस्टम सब में नहीं होता है माना, सिमेट्री सब में नहीं हो सकती, एसिमेट्रिक भी हो सकता है, सिमेट्री है ही नहीं फिर भी एनिमल तो होगा भाई। डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर्स से ही ऑर्गन्स बनते हैं या सेल्स स्पेशल टाइप की बनती हैं, तो जर्म लेयर तो होना पक्का है, लेकिन हम ये कहें क्या सब में मीजोडर्म होगा? तो नहीं। फिर सिलोम सब में होगा? नहीं। सेगमेंटेशन सब में होगी? नहीं। नोटोकॉर्ड सब में होगा? नहीं। यानी एक दो चीजें हैं जो सब में होंगी। क्या? एक तो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट या डाइजेस्टिव कैविटी, ठीक है। एक और चीज मैं बता दूं इसमें, और अगर सुपरफिशियल होकर बोलें तो हम कहेंगे स्पॉन्जेस में डाइजेस्टिव कैविटी है, देखो, ठीक है। अब ये जो डायग्राम बनाया था स्पॉन्जेस में, ये वाला, ठीक है, सुपरफिशियल होकर कहें तो, लेकिन ये भी कहना गलत होगा। रीजन पता है क्या है कि यहां पर डाइजेशन होता है इंट्रासेल्यूलर, यहां पर ये जो सेल्स है ना कोइनोसाइट्स, इनके अंदर होता है डाइजेशन, तो ये जो है ये डाइजेस्टिव कैविटी कैसे हो गई? नहीं है ये डाइजेस्टिव कैविटी, ठीक है। तो एक ही चीज है, एक ही पैरामीटर है जो हर ऑर्गेनिज्म में पाया जाएगा, कौन? लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है।
जर्म लेयर भी तो सर।
हाँ, germ layer, germ layer plus plus germ layer, germ layer और लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ये दो चीजें पाई जाएंगी, बाकी नहीं। तो नोटोकॉर्ड क्या हो गया? पीछे की तरफ प्रेजेंट होता है, डोर्सली डोर्सली प्रेजेंट है, ठीक है। During embryonic development in some animal, animal with notochord called chordates, जिनके पास ये नोटोकॉर्ड होगा उनको कॉर्डेट कहेंगे, जिनको नहीं होगा, जिनके पास नहीं होगा उनको हम बोलेंगे नॉन कॉर्डेट्स। नॉन कॉर्डेट कौन है? पोरीफेरा से लेकर इकाइनोडर्मेटा तक। अब यहां पर है फिर हेमिकॉर्डेटा क्यों नहीं आया? क्योंकि हेमिकॉर्डेटा के पास नोटोकॉर्ड जैसा, नोटोकॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर होता है, किसके पास? हेमिकॉर्डेटा के पास। बाकी अपडेट नहीं है। लेकिन अगर पूछने में आ जाए, अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि आ हेमिकॉर्डेट में नोटोकॉर्ड होती तो नहीं होती, इफ आस्क्ड, अगर पूछेंगे तो। अब ये कनेक्टिंग लिंक होता है, तो कनेक्टिंग लिंक वालों के पास दोनों के थोड़े थोड़े से करेक्टर्स होते हैं, तो आप ऐसा सर्टेन होकर बिल्कुल नहीं कह सकते, क्वेश्चन भी नहीं आता वैसे, ठीक है। लेकिन अगर पूछ देंगे तो आप कहोगे नहीं जी नोटोकॉर्ड इसमें नहीं होती, इसीलिए कॉर्डेटा से बाहर निकाला गया था, ये नॉन कॉर्डेट में ही आता है, कनेक्टिंग लिंक भी माना जाता है।
यस, बताएं यहां तक क्लियर हुआ क्या सबको?
सर कनेक्टिंग लिंक किस किस का? एक तो कॉर्डेट और
नॉन कॉर्डेट, कॉर्डेट,
कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट, ठीक।
यस। क्या ये बात सबको समझ में आ गई है?
हाँ जी सर।
Yes sir.
आज के पढ़ाई में कुछ अगर पूछना है तो पूछ सकते हैं। हम लोगों ने पढ़ा Animal kingdom में basis of classification, classification of animal, ये दो चीजें होती हैं। बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो कि हो सकता है cellular level, tissue level, organ level, organ system level, digestive tract complete incomplete, circulatory system open closed, symmetry asymmetric और सिमेट्रिक। सिमेट्री में दो चीजें, एनिमल दो कैटेगरीज में है, एसिमेट्रिकल और सिमेट्रिकल। सिमेट्रिकल में रेडियल और बाइलेटरल। बाइलेटरल शुरू होगा प्लेटीहेल्मिन्थ्स ऑनवर्ड्स। Diplo triplo germ layers, germ layers में दो जर्म लेयर अगर हैं तो डिप्लो, तीन है तो ट्रिप्लो, ट्रिप्लो स्टार्ट होता है प्लेटीहेल्मिन्थ्स ऑनवर्ड्स। बाइलेटरल और ट्रिप्लो ये दोनों स्टार्ट होता है प्लेटीहेल्मिन्थ्स ऑनवर्ड्स। ठीक। सिलोम, सिलोम में एसिलोमिक ऑर्गेनिज्म यानी कि ट्रिप्लोब्लास्टिक होने के नाते मीजोडर्म आ तो गई है लेकिन यहां पर सिलोम नहीं बनी। किसमें? प्लेटीहेल्मिन्थ्स में। एस्केल्मिन्थ्स में स्यूडोसिलोम और एनेलिड ऑनवर्ड्स यूसिलोमेट, यूसिलोमेट हो जाएगा या ट्रू सिलोमेट या केवल सिलोमेट कह दोगे तो भी मतलब वो आंसर ठीक होगा आपका। सेगमेंटेशन, सेगमेंटेशन आपका अर्थवॉर्म में है, कॉकरोच में है, हमारे अंदर है। रेपिटेशन होना चाहिए वहां पर सारे या कुछ ऑर्गन्स का एटलीस्ट। नोटोकॉर्ड जिसमें होगी उसे कॉर्डेट, नहीं होगी तो नॉन कॉर्डेट कह देंगे। एक चीज और जिस पे मैं आपका ध्यान लगाना चाह रहा हूं वो है कि स्यूडो स्यूडो कहां आया है बार बार। स्यूडो स्यूडो क्या है? स्यूडो सिलोम हो सकती है, और स्यूडो क्या है? स्यूडो सेगमेंटेशन हो सकता है। स्यूडो सिलोम कहां है? एस्केल्मिन्थ्स में। स्यूडो सेगमेंटेशन कहां है? प्लेटी में।
टीनिया करके जाता।
हाँ, ये भी ध्यान रखना, ठीक है बेटा, ओके।
हाँ जी सर।
तो आज हमने डिस्कस किया बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, कल से हम स्टार्ट करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स।